Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है? सुन पा रहे हो आप मुझे? Am I audible? चलो ठीक है, करें शुरुआत आज की। तो आप जानते हैं आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है स्टूडेंट्स, और अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का आ, मौका मिलेगा। तो भूगोल लक्ष्य 2023 cosmology हमारा चल रहा है। आज लेक्चर नंबर फोर होगा। हमेशा की तरह दो बातें, हमेशा की तरह है ना, नोट्स बनाते रहना और दूसरा रिवीजन करते रहना। ओके, बाकी टेस्ट सीरीज मैं लगवाऊंगा, ठीक है, ये काम मेरा है। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, eight year teaching experience है, सिक्स नाइन मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूँ, ज्योग्राफी से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूँ। Online teaching experience more than three thousand hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर नवीन तंवर, है ना। इसी चैनल पे आपको मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन, आप में से किसी भी बच्चे को अनअकैडमी का एडमिशन लेना है, सब्सक्रिप्शन लेना है, उससे पहले मुझसे बात करना चाहता है तो यहां पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इसी तरह से कम्युनिटी पर रेगुलर अपडेट्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी ऐप पर। ये देखिए 24 नवंबर से परसों से नए बैच लॉन्च हो रहे हैं 2024 के लिए। दो बैच लॉन्च हो रहे हैं, एक है आरंभ बैच और दूसरा है एक्सपीडिशन बैच। तो जो आरंभ बैच है ये बाइलिंगुअल होगा, एक्सपीडिशन बैच ये इंग्लिश में होगा। तो 24 नवंबर से होगा। खास खूबी क्या है, पूरा सिलेबस कवरेज होगा, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेशंस होंगे आपके, अनअकैडमी के नोट्स मिलेंगे। ओके, तो ये आरंभ बैच है और दूसरा है एक्सपीडिशन बैच। ये अनअकैडमी अभी तक का है ना, अभी तक का अनअकैडमी का सबसे बड़ा और सबसे जबरदस्त ऑफर है। ऑफर को आप देख सकते हैं कि अगर आप 18 महीने वाला अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको चवालीस हजार रुपए तक का आप सेव कर सकते हैं। जैसे पहले क्या था, अनअकैडमी प्लस 18 मंथ का था 67,000, अब है 48,999। इसमें भी आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप मेरा रेफरल कोड नवीन वन अप्लाई करते हैं तो 10% आपको डिस्काउंट यहां पे है। सेम अगर आप कॉम्बो लेते हो 18 महीने का, जो इक्यासी हजार वाला था वो 54,999, अगेन मेरा कोड लगाओगे 10% और। आइकॉनिक जीएस 94,000 वाला 55,000 में है। आइकॉनिक कॉम्बो जो एक लाख पांच हजार के आसपास था वो साठ हजार नौ सौ निन्यानवे, यानी कि ऑलमोस्ट हाफ हो गए हैं। तो करना क्या है, बिना समय व्यर्थ किए जो बच्चे 2023, 24, 25 जो भी टारगेट है आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। जो बच्चे एक बार के में फीस नहीं दे सकते वो लोन के जरिए सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, हर महीने किश्तों में चुका के आप अपना पढ़ाई को जारी रखो। तो cosmology की बात हो रही है, cosmology, ठीक है। तो मैं अगर आपसे पूछता हूं, अगर मैं आपसे पूछता हूं, बाद में पूछूंगा, ठीक है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, ठीक है। चलो, कुछ तरह तरह के डाउट्स है बच्चों के। चले यहाँ पे, तो कल हमने एस्टेरॉइड बेल्ट पढ़ लिया था, मंगल और बृहस्पति के बीच में है आपके एस्टेरॉइड्स। तो ये ये हमने कल देखा था, ये आपका मंगल है, this is Mars and this is Jupiter. तो इन दोनों के बीच में कल बताया था ना मैंने कि ये मंगल है और ये बृहस्पति है, इन दोनों के बीच में ये एक पेटी है, क्षुद्र ग्रह की पेटी। इसकी बात की थी कल हमने, ये वाली। देखो, एक तो है एस्टेरॉइड बेल्ट, बेटा याद रखना, एस्टेरॉइड बेल्ट किसके बीच में है? मार्स और जुपिटर। एक और बेल्ट है जो आपको यहां पे नजर आ रही है, इसको हम बोलते हैं क्यूपर बेल्ट। आज हम इस पे भी बात करेंगे, क्यूपर बेल्ट और उसके ऑब्जेक्ट कौन से है। तो याद रखना, कभी भी अगर पूछे क्यूपर बेल्ट किधर है, नेपच्यून से इधर है, है ना, नेपच्यून से परे है। और जो आपकी एस्टेरॉइड बेल्ट है मार्स के और जुपिटर के बीच में है। तो दोनों को याद रखेंगे। इस वाले के बारे में भी मैं आज बात करने वाला हूं आपसे, क्यूपर बेल्ट के बारे में, ठीक है। तो तो प्रत्येक क्षुद्र ग्रह अपनी कक्षा होती है। कल मैंने बताया था चार लार्जेस्ट क्षुद्र ग्रह के नाम, ये हो गया था कल हमारा। आज हम बात करेंगे बृहस्पति की, बृहस्पति की, है ना। तो हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, सबसे बड़ा साइज के हिसाब से लार्जेस्ट प्लेनेट कौन सा है? बृहस्पति है। सूरज के चारों तरफ एक चक्कर काटने में इसको 11 साल 19 महीने लगते हैं। एक चीज याद रखना बेटा, जो ऑब्जेक्ट सन से जितनी ज्यादा दूर होगा, सन से जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी, जैसे मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, तो जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी सूरज के चारों तरफ चक्कर काटने का टाइम भी बढ़ता जाएगा, ये बात ध्यान रखना। तो जो सूरज से जितना ज्यादा दूर, उसको चक्कर काटने में उतना ही लंबा रास्ता लेके आएगा ना वो।
और अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाने में 9 घंटे छप्पन मिनट लगती है इसको, ठीक है। और उसके पास लगभग है ना 79 सैटेलाइट्स है। कई बार एक दो सैटेलाइट नहीं आ जाती है तो आप इसको अपडेट भी कर लेना। ये लेटेस्ट मैंने जो अपडेट किया है लेटेस्ट है, इसके अलावा भी हाल फिलहाल में कोई दो चार दिन में आ गया हो तो आप जोड़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। और इस पे चार वलय है, वलय मतलब रिंग, इसके चारों तरफ रिंग है, ठीक है। बृहस्पति के कुछ प्रमुख उपग्रह याद रखना, प्रमुख उपग्रह है बेटा कलिस्टो, गैनीमेड, यूरोपा और, ठीक है। आप इन उपग्रहों का नाम याद रखना बेटा, याद रखना। UPSC आपसे मिलान में एक तरफ ग्रह लिख सकता है, दूसरी तरफ पूछ सकता है सैटेलाइट्स, सैटेलाइट्स एक तरफ पूछ सकता है प्लेनेट, और यहां पे कोई भी दे देगा। सपोज करो उसने जुपिटर दे दिया और कोई नाम दे दिया, इधर उसने यूरेनस दे दिया, अरुण उसका कोई नाम दे दिया, उसके बाद हो सकता है वो आपसे मार्स दे दे यहाँ पे, उसका कोई नाम, और फिर बोले इनमें से कौन सा सही सुमेलित है। वैसे तो सपोज करो जैसे मैंने बोला जुपिटर के 79 आपके सैटेलाइट्स है, सबके नाम याद नहीं करने, कुछ इंपॉर्टेंट चार पांच है वो जरूर याद करेंगे। तो बृहस्पति के कुछ प्रमुख उपग्रह कलिस्टो, गैनीमेड, यूरोपा, एक दो नाम और बताऊंगा, थोड़ा पेशेंस रखिए। और सूर्य से दूरी के अनुसार पांचवें स्थान वाला सबसे बड़ा ग्रह है। पांचवा स्थान क्यों? सबसे पहले Mercury, then Venus, then Earth, then Mars और उसके बाद जुपिटर। और पृथ्वी से लगभग 1300 गुना बड़ा है, काफी ह्यूज है। आप इसके साइज को देख सकते हैं, दिस इज जुपिटर, बहुत बड़ा है भाई ये, ये बहुत बड़ा है जुपिटर, जुपिटर है ये, ठीक है, दिख रहा है आपको? ओके ठीक है, चलो अब इसके जो उपग्रह है, कहता है इसके ज्ञात उपग्रहों में हाइड्रोजन गैस की और हीलियम गैसों की अधिकता है।
और इसके ज्ञात, ये याद रखना बेटा, ज्ञात यानी कि जिनको हमने अभी तक खोजा है ऐसे 79 हमारे पास सैटेलाइट्स है। और सौर मंडल का सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्लेनेट भी यही है। इसका द्रव्यमान, अगर इसके मास की बात करें तो सौर मंडल के जितने भी सारे ग्रह है, मतलब जो हमारे आठ ग्रह है, उन ग्रहों का 71% मास इसी के पास है, और जितना उन सब का वॉल्यूम है उससे डेढ़ गुना ज्यादा इसका। तो ये काफी ह्यूज है भाई, अपने आप में काफी बड़ा है जुपिटर। तो अब एक चीज देखो बेटा, अब एक चीज देखो, कहता है यह घूर्णन अक्ष है ना, इसका जो घूर्णन अक्ष है, इसके जो परिभ्रमण अक्ष से ये ये वन डिग्री झुका हुआ है, इसका मौसम सदा एक जैसा ही रहता है। ये अपने अक्ष पर कम झुका हुआ है, जिसके कारण साल भर मौसम एक जैसा रहता है। जैसे हम अर्थ की बात करते हैं बेटा, अर्थ की बात करते हैं तो अर्थ हमारी काफी टिल्टेड है। मैंने बोला था ना, अगर टिल्टेड ना होती, अगर सीधी होती तो इधर छह महीने दिन, इधर रात, लेकिन टिल्टेड होने से उस पे आपका मौसम पे और सूर्य प्रकाश पे फर्क पड़ता है। कहते हैं हाल ही में हमने एक पायनियर अंतरिक्ष अभियान भेजा था, जिससे पता चला कि इसकी सतह पर एक लाल रंग का धब्बा है, है ना, ग्रेट रेड स्पॉट है। तो आप मुझे बताना रेड प्लेनेट किसको बोलते हैं? रेड प्लेनेट, रेड प्लेनेट का नाम बताना, कौन बच्चा बताएगा? रेड प्लेनेट किसको बोलते? लाल ग्रह। कौन है लाल? ठीक है बताइए। मंगल, ठीक है, मंगल ग्रह, यू ऑल आर राइट, मंगल है, मार्स है। लेकिन अगर पूछ लिया जाए रेड स्पॉट किस पे है, किस पे एक बड़े लाल रंग का धब्बा है, तो वो है जुपिटर। तो जिस पे धब्बा है वो है जुपिटर, जो रेड कलर का है वो है आपका मार्स। तो वॉयेजर, ये पायनियर इस पे भेजा गया, फिर वॉयेजर वन अभियान में यह स्पष्ट हुआ कि ये कहां से आया, ये लाल रंग का धब्बा आया कहां से, तो ये अशांत बादलों के घेरे में एक विशाल चक्रवात है, जिसकी वजह से ये रेड स्पॉट नजर आता है। तो वो आपसे सिर्फ इतना ही पूछ सकता है कि रेड स्पॉट किस पे है। देखो पिछले साल UPSC ने एक काम किया है बेटा, अगर UPSC को समझना है तो उसके मेंस को भी समझो बेटा। एक चीज ध्यान रखना है, UPSC एग्जाम को समझने के लिए उसकी मुख्य परीक्षा, उसका जो मेंस एग्जाम है, है ना, उसका जो मुख्य परीक्षा का एग्जाम है वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। मुख्य परीक्षा, इस बार UPSC मुख्य परीक्षा में हमें एक मेजर शिफ्ट देखने को मिला है ना, एक मेजर शिफ्ट लिया है UPSC ने, और वो शिफ्ट ये है बेटा कि इस बार स्टैटिक पार्ट, जैसे वो आपसे सीधा ही पूछ रहा है महासागरीय धाराएँ, प्राथमिक चट्टाने, तो UPSC जब कुछ नया करने वाला होता है तो थोड़ा सा मैसेज दे देता है वो आप लोगों को। तो इस बार ध्यान रखना, जो UPSC प्रीलिम्स होगा ना बेटा, प्रीलिम्स होगा, इस UPSC प्रीलिम्स में बेसिक्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। बेसिक्स यानी कि अगर मैं बात करूँ हमारे जो कंसेप्ट्स है सब्जेक्ट के, ये आपका इस बार बड़ा रोल पड़े है ना, प्रीलिम्स में ये बिग रोल प्ले करेगा, बिग रोल। इस बार ध्यान रखना। इस बार के मुख्य परीक्षा के पैटर्न को देखते हुए ही मैंने आप लोगों के लिए अपने जो सेशंस है, ये अभी जो हम लक्ष्य सीरीज है, इसको हम बहुत ही बहुत डीप जा जाके जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने का रीजन एक ही है, क्योंकि मुझे मुख्य परीक्षा में इस बार एक बदलाव नजर देखने को मिला। UPSC आपसे डिमांड कर रहा है कि आपकी बेसिक चीजें बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए। तो हाँ, कंसेप्ट जिसका जितना क्लियर प्रीलिम्स में वो इस बार बड़ा है ना, बिग रोल रहेगा बेटा किसका, आपके बेसिक्स का और कंसेप्ट का। अब चाहे ये बेसिक्स या कंसेप्ट आपके हिस्ट्री के हो, पॉलिटी के हो, ज्योग्राफी के हो, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के हो, इकोनॉमी के हो, आईआर, जो भी आप पढ़ते हो, बेसिक स्ट्रांग रखना बेटा इस बार, क्योंकि ये कंपटीशन है। UPSC नया क्या करेगा, क्योंकि एक चीज बता रहा हूँ, ये सेम चीज मैंने दो जगह देखा, उसने पूछने का स्टाइल बदल दिया, पूछने का स्टाइल बदल दिया। ये सेम चीज आपको इस बार सुनो ध्यान से, ध्यान से सुनना, जो अभी सुना रहा हूँ ध्यान से सुनना। इसी चीज को आपने इस बार नोट किया होगा, जो सी सेट था इस बार का हमारा UPSC का जो सी सेट था, सी सेट का पेपर था, उसमें उसने बड़ा रोल खेला भाई इस बार। उसके अगर सी सेट में भी आप देखो क्वेश्चन तो वही ब्लड रिलेशन के है, ब्लड रिलेशन वाले क्वेश्चन है, ओके, आपके वही क्वेश्चन एवरेज वाले पूछ रहा है वो सेम क्वेश्चन वो आपके परसेंटेज वाले पूछ रहा है, वो सेम आपसे सिटिंग अरेंजमेंट पूछ रहा है, लेकिन पूछने का तरीका बदल दिया इस बार उसने। मतलब क्वेश्चन तो इन्हीं टॉपिक से आ रहे हैं, लेकिन उसने तरीका चेंज कर दिया, तरीका बदल दिया।
मतलब पूछ बेसिक्स ही रहा है अभी भी। तो इस एग्जाम को हर साल UPSC टफ कैसे करेगा बेटा? अब सबके पास किताबें वही है, UPSC के पास भी वही किताबें है ऑलमोस्ट, जिन किताबों से मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बुक्स नहीं है बेटा। पहली बात तो मैं आपको बता दूं, आपके पास जो भी कंटेंट है वो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक का नहीं पढ़ा रहा मैं, वो बाजार में सब पढ़ाते हैं। तो जो मोस्ट ऑथेंटिक सोर्सेज है हमारे सब्जेक्ट को पढ़ने के, UPSC सेम पे ही कर, सेम पे जा रहा है। अब उसको पता है कि सेम चीजों से वो नयापन लेके आ रहा है, उसने पूछने का स्टाइल बदल दिया। जैसे ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन इस बार स्टेटमेंट में पूछे उसने कि क्या एक्स वाई का भाई होगा, एक्स वाई का भाई होगा। ये थोड़ा सा अलग जा रहा हूं मैं क्योंकि मैं ट्रेंड पकड़वाना चाह रहा हूं। क्या एक्स वाई का भाई होगा? अब उसके लिए उसने ये बात प्रूव करने के लिए आपको चार स्टेटमेंट दे दिए उसने, और वो पूछता है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सफिशिएंट है उस चीज को डिफाइन करने के लिए। सेम चीज वो आपसे एवरेज में पूछ रहा है, परसेंटेज में पूछ रहा है, सिटिंग अरेंजमेंट में पूछ रहा है। इसका मतलब नया कुछ भी नहीं है। जिस बच्चे का कंसेप्ट क्लियर है, जिस बच्चे का कंसेप्ट क्लियर है उसका पेपर क्लियर है। बस ये बात ध्यान रखना, पूरा खेल कंसेप्ट पे ही दौड़ेगा। आ रही है बात समझ में? तो कंसेप्ट को पकड़ के रखेंगे। अभी जब हम टेस्ट सीरीज लगाएंगे, अगले महीने से टेस्ट सीरीज शुरू हो जाएगी, दिसंबर फर्स्ट वीक से ही टेस्ट सीरीज शुरू हो जाएगी हमारी ज्योग्राफी के ऊपर, तो हम कंसेप्ट को और भी खोद खोद के समझेंगे वहां पे। डन? तो वो पकड़ में आ रहा है, बस आपको उसके हिसाब से तैयार होना है। चले बेटा, तो सेम ज्योग्राफी में भी होने वाला है, सेम चीज ज्योग्राफी में होगी। वो आपसे बेसिक्स बड़े अच्छे पूछने वाला है, क्लाइमेटोलॉजी के बेसिक्स पूछेगा, ओशनोग्राफी के बेसिक्स पूछेगा, cosmology के बेसिक्स पूछेगा वो आपसे। तो यह ग्रह का, मैंने बोला इसका द्रव्यमान हमारे सोलर सिस्टम में जितने भी ग्रह है उनके संयुक्त द्रव्यमान से भी ज्यादा है। तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ? उसने बोला उसका जो भार है, उसका जो मास है जुपिटर का, हमारे सोलर सिस्टम के अंदर जितने भी प्लैनेट्स है उन सबके जॉइंट जितना द्रव्यमान है उससे ज्यादा है। इसका सीधा मतलब क्या है? उसका जो गुरुत्वीय खिंचाव बल है, है ना, ज्यादा लगेगा, ज्यादा उसका खिंचाव बल काम करेगा। तो, तो अत्यधिक भार होने के कारण बृहस्पति दूसरे आकाशीय पिंडों पर गुरुत्वीय खिंचाव का बल लगाता है। ये देखो, इस पे रेड स्पॉट नजर आ रहा है आपको, रेड स्पॉट, ये बृहस्पति के ऊपर है रेड स्पॉट, ये देख सकते हैं आप, this is red spot, this is on Jupiter, ये जुपिटर पे है, नजर आया? अच्छा, बच्चे कह रहे सर पिंपल है। अब पिंपल है या डिम्पल है भाई अपने को नहीं पता क्या है ये। हाँ, आप इसको कुछ भी बोल लो, हाँ आपकी मर्जी, ठीक है, ओके। तो अब बेटा देखो, इसका ग्रेविटेशनल पुल इतना ज्यादा है, इसके पास से कोई अंतरिक्ष, अंतरिक्षीय या आकाशीय पिंड गुजरता है ना तो इसको अपनी तरफ खींच लेता है, रास्ते से भटका देता है। इसके अंदर क्या है, अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा है। तो यह एक धूमकेतु जब इसके पास से गुजरता है तो खिंचाव के कारण उसको उसके रास्ते से भटका देता है। ये, ये लो, ये जुपिटर है भाई, भटका देता है। आकाश में याद रखना, हमारे पूरे अंतरिक्ष में शुक्र के बाद अगर सबसे ज्यादा उज्जवल कोई प्लेनेट है, सबसे ज्यादा चमकीला, तो मैंने आपको क्या बताया था, Venus, morning star evening star बोल रहे थे। उसके बाद अगर सबसे ज्यादा चमकीला अगर कोई ग्रह है तो बृहस्पति है। कारण क्या है, इसका वायुमंडल बहुत ज्यादा डेंस है बेटा, तो जितना सूर्य प्रकाश इसके ऊपर पड़ता है तो उसको वापस भेज देता है, तो ये चमकीला है। ये लो, शुक्र के बाद सबसे ज्यादा उज्जवल जो आपका प्लेनेट है वो है जुपिटर। और क्या है, और माना जाता है कि 90% हाइड्रोजन और हीलियम है जो कि गैसियस फॉर्म में है यहां पे। और बादलों की जो बाहरी परत है इस पे, वो परत में मीथेन गैस, जो मीथेन है गैसीय अवस्था में है, और जो अमोनिया है वो क्रिस्टलीय अवस्था में है। ये याद रखो या ना रखो।
अब मुद्दा है जुपिटर के बारे में हमारे स्पेस मिशन कौन कौन से है, तो याद रखना बेटा पायनियर 10 एंड पायनियर 11 ये हमने जुपिटर पे भेजे। वॉयेजर 1, वॉयेजर 2 जुपिटर, गैलीलियो, यूलिसिस और कैसिनी ह्यूजेंस। कैसिनी मैं इसलिए बोल रहा हूं, बेसिकली कैसिनी है तो शनि के लिए, कैसिनी है तो बेटा सैटर्न के लिए, लेकिन अब सैटर्न तक जाने से पहले अभी ये आपका सन है, ये मरकरी, ये वीनस, ये अर्थ, ये मार्स, ये जुपिटर और ये सैटर्न, और बीच में ये क्षुद्र ग्रह की पेटी। अब हमने अर्थ से कोई स्पेस, इसके लिए हमने मिशन भेजा सैटर्न के लिए, सपोज करो हमने अर्थ से भेजा है। अब जो सैटर्न पे जाएगा तो जुपिटर से होके गुजरेगा, तो जुपिटर के बारे में कुछ जानकारी हमें कैसिनी ने भी दी। हालांकि कैसिनी किसके लिए भेजा गया था? सैटर्न के लिए। बस ये याद रखना आप, कैसिनी किसके लिए है? सैटर्न के लिए, शनि के लिए है। और जो जूनो है, जूनो पे UPSC ने मुख्य परीक्षा में भी साल 2017 में भी पूछा था जूनो के ऊपर। ये मैंने जो आपको मेंस वाली क्लास कराई थी, मेंस वाली क्लास ज्योग्राफी जीएस मेंस, वहां पे मैंने आपको जूनो के बारे में बताया होगा कि जूनो क्यों भेजा गया, जूनो का ऑब्जेक्टिव क्या है, जूनो से हमें क्या पता चलने वाला है। तो जूनो के ऊपर UPSC ने मुख्य परीक्षा में भी प्रश्न पूछा। तो कौन कौन से हैं मिशन आपके जुपिटर के लिए? पायनियर, वॉयेजर, गैलीलियो, यूलिसिस और कैसिनी बेसिकली सैटर्न के लिए है, लेकिन कुछ जानकारी उसने बृहस्पति के बारे में भी दी और जूनो। ये सारे नाम याद रखने हैं आपको कि मिशन कौन से। देखो याद रखना बेटा, मिशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेस मिशंस बड़े इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए इनको भूल मत जाना। मैं फिर से बता रहा हूं, मिशंस बड़े इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, उसके बाद आया शनि। शनि, शनि, यस, शनि बृहस्पति के अलावा शनि भी आपको पीले रंग का दिखाई देता है। सौर मंडल में सबसे अनोखा ग्रह है, सबसे यूनिक है। क्यों? शनि, इसके पास कुछ खूबसूरत वलय है, इसके चारों तरफ ये छल्ले दिख रहे हैं ना, ये छल्ले, यस, सात खूबसूरत वलय है और अपने अक्ष पर जो एक घूर्णन करता है 10 घंटे 40 मिनट में पूरा चक्कर काट लेता है। तो आप देख सकते हैं शनि को, दिस इज सैटर्न, सैटर्न।
This is Saturn. तो इसकी विशेषता क्या है बेटा? इसके चारों तरफ ये छल्ले हैं। आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, चलो एक होमवर्क दे देता हूं, बहुत दिन हो गया आपको होमवर्क दिए हुए। आपका ये होमवर्क है, ये छल्ले किस चीज के बने हुए हैं, है ना, जो ये रिंग्स है किसके है, ये किससे बन, किससे बने हैं, ये किससे निर्मित है, मतलब इनका कंपोजिशन क्या है, किससे निर्मित है, ये आपका होमवर्क है। कल मुझे क्लास में बता देना, वरना फिर मैं बता दूंगा आपको। This is your homework, this is your homework कि जो ग्रहों के चारों, कुछ ग्रहों के चारों तरफ, जैसे जुपिटर के चारों तरफ भी छल्ले हैं, सैटर्न के चारों तरफ भी छल्ले हैं, तो ये छल्ले किससे निर्मित है, इसका कंपोजिशन क्या है, कंपोजिशन क्या है। ठीक, सुन रहे हो आप? आपका जवाब नहीं आ रहा भाई, जवाब नहीं आ रहे आप लोगों के, कहां अटक गए? ठीक है, गैस के है, डस्ट के है, कुछ बच्चे नोटी भी हो रहे हैं ना, कुछ और भी जवाब दे रहे हैं ना। तो इसके उपग्रहों की संख्या 82 है, यानी कि अभी तक जितने भी ज्ञात हमारे सैटेलाइट्स है बेटा, सबसे ज्यादा सैटेलाइट्स हमने अभी तक किसके आइडेंटिफाई किए हैं? सैटर्न के। याद रखना, जुपिटर के 79 और इसके 82 हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं। कुछ प्रमुख उपग्रह है इसके Titan, Mimas, Enceladus, Dione, Iapetus, Rhea, ये सब, सब नाम है। तो सूर्य से अगर आप, मैं आपसे पूछता हूं एक चीज बताओ, सूर्य से दूरी के हिसाब से, डिस्टेंस के अकॉर्डिंग, बड़ा आसान सवाल है, सूरज से डिस्टेंस के अकॉर्डिंग कौन से नंबर का प्लेनेट है? सैटर्न। डिस्टेंस के हिसाब से किससे? सन से। कौन से नंबर का है? Which number है ना, नंबर बताइए आपका कौन सा है ये? सिक्स्थ, ठीक है, वेल डन, सिक्स्थ पोजीशन पे है ये। ओके, वेल डन। तो छठा ग्रह है दूरी के हिसाब से, और सूरज से दूरी बेटा 142 करोड़, 142 करोड़, समझ गए। अर्थ की अगर हमने देखी थी, अर्थ है 14.7 करोड़, पृथ्वी से लगभग कितना, 10 गुना ज्यादा दूरी पर है सूरज से। तो आकार में बृहस्पति के बाद सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह। अगर बात करें साइज की, साइज की अगर बात करें तो सेकंड लार्जेस्ट है, सेकंड लार्जेस्ट। साइज के हिसाब से, साइज के हिसाब से फर्स्ट नंबर पे कौन है? फर्स्ट नंबर पे था हमारा जुपिटर। जुपिटर साइज के हिसाब से नंबर वन है। चलो, और सभी ग्रहों में, सभी ग्रहों में सबसे ज्यादा कम घनत्व, ठीक है बेटा। जब आप इसके नोट्स बनाओगे ना, नोट्स बनाओगे, जैसे मैं अक्सर एक एग्जांपल देता हूं कि शॉर्ट नोट्स बनाने का तरीका क्या होता है, है ना। जैसे सपोज करो एक राहुल है, है ना, तुम नहीं समझोगे, राहुल था या राज, राज करे इसको या राहुल, चलो राज कर लेते हैं, तुम नहीं समझोगे, कुछ कुछ होता है, ठीक। अब मैं आपको शॉर्ट नोट्स बता रहा हूं कि अगर कोई राज व्यक्ति है, कोई राज है, राज के बारे में हमें पता है कि जो राज है, राज के बारे में है, इसे, इसे दिल्ली घूमना बहुत पसंद है। चलो, राज को हम बोलते हैं सब्जी में मटर पनीर पसंद है इसको, भाई मटर पनीर खाता होगा, ठीक है। राज के पास एक कार है, कार का नाम है फॉर्च्यूनर। अच्छा ठीक है, ये ट्रेंड में चल रही है इसलिए मैं नाम लिख रहा हूं। उसके बाद राज को अगर रंग की बात करें तो राज को सफेद रंग पसंद है, ओके, है ना। और राज के बारे में बात करें और क्या बात करें, राज UPSC की प्रिपरेशन कर रहा है। अब तो कितने राज पैदा हो जाएंगे देखना है ना। प्रिपरेशन कर रहा है UPSC. राज का जो ख्वाब है, है ना, राज का जो ख्वाब है, क्या है ख्वाब, चलो जो भी लिखना है आपको, जो भी लिखना है लिख लेना। अब ये सपोज करो हमने राज के बारे में इतना लिखा है, ठीक। अब इस राज को शॉर्ट कैसे करें, राज के बारे में क्या लिख सकते हैं हम, राज के बारे में लिख सकते हैं UPSC एस्पायरेंट, ओके, उसके बाद सब्जी में UPSC एस्पायरेंट है, मटर पनीर। अब सीधी सी बात है, मटर पनीर क्या है, सब्जी है, तो ये सब्जी पसंद होगी उसको। और शॉर्ट में क्या लिख सकते हो, और शॉर्ट में फॉर्च्यूनर कार, फॉर्च्यूनर कार इतना लिखो। और क्या लिख सकते हो शॉर्ट में ही, है ना, UPSC एस्पायरेंट हो गया और सफेद रंग। तो आपको इतनी बड़ी कहानी लिखने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ वो पॉइंट लिखने हैं जिसको देखते ही स्टोरी मेकिंग आपकी खुद की होगी बेटा। आपको तो सिर्फ पॉइंट लिखने हैं। वो UPSC एस्पायरेंट है, मटर पनीर के नाम से वो सब्जी खाता है, ये कार उसकी फेवरेट कार है और सफेद रंग उसका फेवरेट कलर है। तो जब आप शनि के बारे में लिख रहे होंगे तो इतनी बड़ी कहानी लिखने की जरूरत नहीं है। शनि के बारे में यही लिखना, शनि ग्रह है, सेकंड लार्जेस्ट है, सेकंड लार्जेस्ट, कॉमा सेवन रिंग्स है इसके पास, सेवन रिंग्स है। उसके बाद घनत्व सबसे कम है, घनत्व सबसे कम है। उसके बाद 82 उपग्रह है इसके पास, और दूरी के हिसाब से, दूरी के अनुसार पांचवा, पांचवा या छठा, सिक्स्थ पोजीशन पे है। इस तरह से आपको इतना छोटा छोटा लिखना है भाई, ये इतनी बड़ी कहानी नहीं लिखनी, ऐसे ही करना है बेटा। हर मेरा देखो, जो बच्चा कोशिश करना, कोशिश करना, जब इस टाइप के लेक्चर आए जो फैक्चुअल और इंफॉर्मेटिव ज्यादा है। सुन लो, दो तरह के टॉपिक होते हैं बेटा नोट्स मेकिंग में, मैं आपको बता देता हूं, दो तरह के टॉपिक होते हैं, दो तरह के टॉपिक होते हैं। एक टॉपिक होता है बड़ा ही फैक्चुअल और इंफॉर्मेटिव होता है, फैक्चुअल और इंफॉर्मेटिव होता है, और एक टॉपिक होता है आपका एनालिटिकल, जिसमें आपको विश्लेषण बहुत ज्यादा करना होता है। इस तरह के टॉपिक को कोशिश करो जितना छोटा बना सकते हो, जितना छोटा से छोटा लिखने का कोशिश करो। और एनालिसिस वाला टॉपिक कई बार थोड़ा बड़ा जा सकता है, तो ये टॉपिक हमेशा कोशिश करना, जैसे अभी जो हमारी ये क्लास चल रही है, इसमें अभी जो हम आज वाला लेक्चर है ये बड़ा ही फैक्चुअल और इंफॉर्मेटिव है, तो कोशिश करो एक ही पेज में सिमट जाए। कुछ टॉपिक एनालिटिकल होंगे तो उनका साइज थोड़ा बड़ा हो जाएगा नोट्स का।
ओके, हाँ, तो ये आपको देखना होगा कि किसको कैसे करना है। मेरे हिसाब से अगर मैं बृहस्पति की और जितने हमने प्लैनेट्स की बात की है, मेरे हिसाब से अगर ए फोर साइज का अगर मैं पेपर लूं, जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये पेज है हमारा, हम जितना भी cosmology पढ़ रहे हैं ना बेटा, एक पेज में तो हमने cosmology का अभी तक का जितना सब कुछ पढ़ा, लाइफ साइकिल ऑफ स्टार कैसे बना, big bang, एक पेज में तो वो वाला हो गया था, और बाकी एक पेज में आप पूरे प्लैनेट्स निपटा दो। इसी में ही लिखो, इसमें कम से कम आप एक चीज देखो, इसके चार बॉक्स कर लो, है ना, या इसमें पांच बॉक्स छह बॉक्स बना लो। एक में मरकरी, फिर वीनस के बारे में लिख दिया छोटा छोटा, अर्थ के बारे में लिख दिया, फिर मार्स के बारे में लिख दिया, स्टेरॉइड बेल्ट के बारे में लिख दिया, फिर यहां पे आपने बृहस्पति के बारे में लिख दिया। पेज पलट लो, यहां पे शनि के बारे में लिख दिया, फिर अरुण के बारे में लिख दिया, फिर वरुण के बारे में लिख दिया, फिर बात कर लेंगे ड्वार्फ प्लैनेट्स की, खेल खत्म। ठीक है, ठीक है। तो इसका घनत्व पानी से भी कम है, समझ गए, पानी से भी इसकी डेंसिटी कम है। तो आकार, भार और संरचना में बृहस्पति के समान है, लेकिन बृहस्पति से ज्यादा ठंडा। देखो, जो सूरज से जितना ज्यादा दूर होगा वो उतना ज्यादा ठंडा होता चला जाएगा। आकाश में शनि एक पीले तारे की तरह नजर आता है, और याद रखना ऐसा लास्ट प्लेनेट है जिसको आप बिना किसी आकाशीय यंत्र की मदद के देख सकते हो। मतलब इसको देखने के लिए आप ये कभी ना कभी आपकी नेक्ड आई से देख सकते हो, अपनी नग्न आंखों से आप इसको देख सकते हो। और इसके परे जितने भी ग्रह मिलेंगे, जैसे अरुण है, जैसे वरुण है, उनको आप अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते। उसको देखने के लिए आपको अंतरिक्षीय यंत्र की सहायता होगी, दूरबीन, टेलीस्कोप, जो भी। तो शनि के अभी तक के 82 आपके सैटेलाइट्स ज्ञात है, जिसमें सबसे बड़ा है टाइटन, टाइटन। फिर आया यूरेनस। अब याद रखना दूरबीन की सहायता से, क्योंकि शनि तक का तो हम बिल्कुल सीधा देख सकते थे, शनि के बाद के अगर आपको प्लैनेट्स देखने हैं तो आपको आकाशीय यंत्र चाहिए, अंतरिक्षीय। तो दूरबीन की सहायता से खोजा जाने वाला पहला ग्रह भी है। विलियम हर्शेल ने 1781 में इसको खोज किया था। इसके चारों तरफ भी छल्ले हैं बेटा, इसके भी चारों तरफ छल्ले हैं, छल्ले हैं। तो इस ग्रह के वातावरण में हाइड्रोजन और मीथेन मिलती है। विलियम हर्शेल ने इसकी खोज की थी और इसको प्रथम आधुनिक ग्रह, फर्स्ट मॉडर्न प्लेनेट है ये।
फर्स्ट मॉडर्न प्लैनेट, क्योंकि दूरबीन की सहायता से खोजा गया, उससे पहले इसके बारे में नहीं पता था। और सूरज से दूरी के हिसाब से सातवें नंबर पे है, दो सौ बयासी करोड़, है ना, नब्बे लाख किलोमीटर दूर है, बहुत ज्यादा दूर है, ठंडा बहुत ज्यादा है। और मैंने आपको बताया था शुक्र के अलावा एक और ऐसा ग्रह है जो पूर्व से पश्चिम में अपने एक्सिस पे रोटेट करता है, तो वो दूसरा अरुण ही है। तो शुक्र और अरुण के घूमने की दिशा पूर्व से पश्चिम है। बाकी सब क्या कर रहे हैं? वेस्ट टू ईस्ट। ये वाला क्या कर रहा है? East to west. East to west वाले कौन से हैं? शुक्र और अरुण, ये ऐसे ऐसे रोटेट कर रहे हैं। चलो उसके बाद अगर साइज के हिसाब से देखें, साइज के हिसाब से तो तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। बेटा देखो दो चीजों के हिसाब से चल रहे हैं हम, एक हम चल रहे हैं दूरी के अनुसार, दूरी के अनुसार और कौन सा कितने नंबर पे, दूसरा हम देख रहे हैं आकार के अनुसार। तो आकार के अनुसार से सबसे बड़ा हमने देखा था जुपिटर, उसके बाद हमने देखा था सैटर्न, तो कहता है सैटर्न के बाद ये तीसरा सबसे बड़ा प्लेनेट है। तो तीसरा सबसे बड़ा प्लेनेट है। इस ग्रह पर ठोस धरातल का पूर्णतः अभाव है, टेम्परेचर माइनस के 197 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो लाइफ होने की संभावना थोड़ा कम नजर आ रही है। और मीथेन गैस की प्रधानता है इसके वायुमंडल में, जिससे ये कुछ कुछ हरे रंग जैसा दिखता है, कुछ कुछ हरे रंग जैसा दिखता है। तो ये आप देख सकते हो कुछ कुछ ग्रीन कलर का है ये, ये दिस इज यूरेनस, सी है ना, यूरेनस, दिस इज यूरेनस। चलना है किसी को? चलोगे इधर? इधर चलना है? ठीक है, बहुत बढ़िया। उसके बाद अपने अक्ष पर अधिक झुका हुआ है, है ना, अपने अक्ष पर सबसे ज्यादा झुका हुआ है ये, सबसे ज्यादा अपने अक्ष पर झुका हुआ ग्रह है ये, ये इसकी सबसे उल्लेखनीय विशेषता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। और सबसे कम कौन सा झुका हुआ था? सबसे कम कौन सा झुका हुआ था? याद करो, ये याद करो भाई, याद करो।
घूर्णन अक्ष परिभ्रमण अक्ष से वन डिग्री सेंटीग्रेड वन डिग्री है। एक और ऐसा इंफॉर्मेशन था, लेकिन सबसे ज्यादा झुका हुआ ग्रह यही है, याद रखना, सबसे ज्यादा झुका हुआ ग्रह यही है। और उसके साथ सूर्य का एक चक्कर काटने में चौरासी लाख चौरासी साल लगते हैं। मतलब ये मान के चलो कि अगर वहां पे, अगर जैसे अर्थ के हिसाब से देखते हैं बेटा, अर्थ पे हम देखते हैं सन के चारों तरफ एक चक्कर काटने में तीन सौ पैंसठ दिन लेती है। अर्थ कितने दिन लेती है? 365 डेज। तो हम बोलते हैं वन ईयर हुआ है, वन ईयर हुआ है। अगर शनि चक्कर काटेगा सूरज के चारों तरफ, तो अगर हम शनि पे देखें तो एक चक्कर काटता है 84 इयर्स में। इतना तो एवरेज लाइफ भी नहीं है हमारी, इतनी तो अर्थ पे एवरेज लाइफ भी नहीं है। यानी कि एक जीवन निकल जाएगा और एक चक्कर पूरा नहीं कटेगा। समझ गए? तो इसके पास भी 27 उपग्रह है। कुछ उपग्रहों के नाम है मिरांडा, एरियल, ओम्ब्रिल, ओब्रॉन, है ना, ओब्रॉन। फिर आया नेपच्यून, नेपच्यून वरुण, तो इसको 1846 में खोजा गया। दूसरा, दूसरा ग्रह जो मॉडर्न टेलीस्कोप के द्वारा खो, खोजा गया है। डिस्टेंस है इसकी देख लो बेटा 4.4 बिलियन, 400 करोड़ से ज्यादा किलोमीटर की दूरी पर है। 165 साल में चक्कर काटेगा। कहां खोजा गया था? बर्लिन वैधशाला में। डिस्कवरर कौन है इसके? ओब्रेन ली वेरियर, जो हम गॉटफ्रीड गाले, जिसको जॉन गाले भी बोलते हैं, जॉन काउच एडम्स। मून्स इसके कौन कौन से फेमस है? ट्राइटन, थलासा, प्रोटियस, निरेड, हिप्पोकैम्प और डेस्पिना। ये सब आपके वरुण की कहानी है। अंतिम ग्रह है ये सौर मंडल का हमारा, और 1846 में जॉन गाले ने इसकी खोजा। 450 करोड़ किलोमीटर की दूरी है पे है और सूरज का एक चक्कर काटता है 165 साल में। सबसे, क्योंकि सबसे ज्यादा दूरी पे है तो सबसे ज्यादा ठंडा भी है। तो अरुण और वरुण काफी धुंधला है, इसे हम अपने नेक्ड आई से नहीं देख सकते, हमें जरूरत पड़ती है इनको देखने के लिए टेलीस्कोप की। ओके, तो इन दोनों ग्रह किसकी, अरुण और वरुण की खोज हुई है दूरबीन के आने के बाद। तो इस ग्रह पर भी ठोस वातावरण का, धरातल का अभाव है। हाइड्रोजन गैस सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, जिसका कारण इसका रंग पीत मिश्रित हरा है, येलो मिक्स्ड ग्रीन कलर का है ये। और वॉयजर सेकंड मिशन से हमें पता चला कि शनि और अरुण की भांति इसके चारों तरफ भी रिंग्स है। तो अल्टीमेटली कितने ग्रहों के चारों तरफ रिंग्स हो गए? रिंग्स है जुपिटर के पास, रिंग्स है हमारे सैटर्न के पास, रिंग्स है यूरेनस के पास और रिंग्स है नेपच्यून के पास। इन चार ग्रहों के पास छल्ले है। तो उपग्रह, उपग्रहों की संख्या 14। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा उपग्रह किसके पास थे बेटा? इसके पास थे 82, इसके पास थे 79, इसके पास थे लगभग 27, इसके पास भी है 14। ये भी क्रम पूछ सकता है कि उपग्रहों की, ज्ञात उपग्रहों की संख्या के आधार पर घटता क्रम। उसके बाद मंगल आ जाएगा, यस मंगल, मार्स के पास 2 है और आपकी अर्थ के पास 1 है, अर्थ के पास 1 है। तो इस तरह का अगर कोई भी ऑर्डर आता है तो आप उसको टैकल कर लेना। असेंडिंग डिसेंडिंग इस टाइप के ऑर्डर पूछ सकता है, मैच में पूछ सकता है थलासा, डेस्पिना, प्रोटीस, गलेटा आदि। तो अल्टीमेटली ये आप देख लीजिए, यहां पे मैंने आपको बता दिया है कि उपग्रहों के नाम है, उपग्रहों की संख्या। पृथ्वी के पास एक ही है मून, मंगल के पास 2 है फोबोस एंड डिमोस, बृहस्पति के पास 79 है जिसमें से कुछ नाम है ईओ, यूरोपा, गैनीमेड, कैलिस्टो। शनि के पास 82 है Mimas, Enceladus, Tethys, Dione, Rhea, Titan, Iapetus. Titan सबसे बड़ा था इसका। उसके बाद अरुण के पास है बेटा 27। टाइटन देखो, टाइटन है शनि का और टाइटेनिया है आपका अरुण का, याद रखना उधर टाइटन है इधर टाइटेनिया है। उसके बाद ओबरॉन, उसके बाद टेम्पेस्ट, एरियल, मिरांडा, कैलिबन, दो चार नाम इसमें से याद रख लेना। और फिर वरुण के पास है 14, Naiad, Thalassa, Despina, Galatea, Larissa, Proteus, Triton, Nereid, Halimede, Sao, ये जो भी चार पांच नाम लिख के इस वाले को एक बॉक्स बना के आप भी इसको ऐसे ही बना लेना, ठीक है। एक बॉक्स तो आपको ये बनाना है, एक और बॉक्स बनाना है आपको ये वाला ग्रहों का क्रम, ये भी आपको एक ऑर्डर बनाना है, ये भी आपको एक बॉक्स बना के उसके अंदर लिख लेना। ये लो, इसको भी लिख लेना। क्या है, कहता है पृथ्वी से दूरी के हिसाब से प्लैनेट्स देखो, पृथ्वी से दूर जा रहे हैं तो पृथ्वी के सबसे ज्यादा नजदीक है शुक्र, उसके बाद मंगल, बुध, बृहस्पति, शनि। याद रखना बेटा, मैंने सन नहीं बोला, सन से दूरी के हिसाब से नहीं बोल रहा मैं, मैं पृथ्वी से दूरी के हिसाब से। तो पृथ्वी के सबसे ज्यादा नजदीक है शुक्र, उसके बाद है मंगल, उसके बाद बुध, फिर बृहस्पति, फिर शनि, देन अरुण। देखो यहां के बाद की कहानी तो आपको समझ में आ जाएगी, इन तीनों में है जो आपको मेन कंफ्यूजन होने वाला है। तो सबसे नजदीक हमारे शुक्र है, उसके बाद मंगल, उसके बाद बुध, उसके बाद तो वही है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। इन तीनों में आप कंफ्यूज मत होना।
शुक्र सबसे ज्यादा नजदीक है, उसके बाद मंगल और उसके बाद बुध। ठीक है, अब सूर्य से दूरी के हिसाब से आप जानते हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, जुपिटर और सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, उसमें तो कोई इश्यू नहीं है, ये आपको पहले से ही पता है। अब बात करते हैं साइज के हिसाब से कौन कितना बड़ा है। तो सबसे बड़ा मैंने नंबर वन बताया था आपको जुपिटर, नंबर टू मैंने बताया था आपको सैटर्न, नंबर थ्री बताया था यूरेनस, नंबर फोर बताया था नेपच्यून, नंबर पांच पे है अर्थ। तो Jupiter, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune और अर्थ, ये टॉप फाइव है साइज के हिसाब से। और सबसे छोटा बुध है, आपको पता है, और फिर शुक्र और फिर मंगल। और द्रव्यमान के हिसाब से, भार के हिसाब से आप देख सकते हैं, मास के हिसाब से, मास के हिसाब से है बृहस्पति, शनि, नेपच्यून, यूरेनस, पृथ्वी और शुक्र, मंगल और बुध। यानी कि पृथ्वी चाहे मास के हिसाब से हो चाहे साइज के हिसाब से, मास के हिसाब से, साइज के हिसाब से भी पांचवें नंबर पे है और मास के हिसाब से भी अर्थ पांचवें नंबर पे है। फिफ्थ पोजीशन है हमारे सोलर सिस्टम में। फिफ्थ पोजीशन है साइज के हिसाब से और फिफ्थ पोजीशन है मास के हिसाब से। अब मेन मुद्दा आ गया। पहले आप नौ प्लेनेट्स सुनते थे कि नौ ग्रह है, प्लूटो भी एक ग्रह था, लेकिन अब उसको ग्रह की डेफिनेशन से निकाल के हमने ड्वार्फ प्लेनेट, बोने ग्रह की कैटेगरी में डाल दिया। तो प्लूटो के साथ ऐसा क्यों हुआ, प्लूटो की क्या कहानी है? अगर आपको प्लूटो की कहानी जाननी है तो उस क्लास के प्रति अपनी नैतिक जिम्मेदारी का निर्वहन करें। प्लूटो के बारे में जानना है, हाँ, तो क्लास को लाइक तो करना पड़ेगा आपको। बताइए फटाफट, क्लास को लाइक कर दो, ये है ना, तभी बताऊंगा आगे की कहानी, वरना ये कहानी नहीं बताई जाएगी।
कर दिया है, चलो होशियार है बच्चे। अब बात करते हैं कहानी प्लूटो की। एक्चुअल में प्लूटो पहले आपके, आपने नाम सुना होगा, नाइन प्लैनेट्स थे पहले आपके, है ना, नाइन प्लैनेट्स थे। इसके साथ साल 2006 के अंदर international astronomical union, international astronomical union मतलब अंतरराष्ट्रीय खगोल संघ, इसकी बैठक हुई। अब ये इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन करता क्या है, पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है ना, इसको हमने 1919 में स्थापित किया था। इसको स्थापित किया गया था 1919। 1919 में आपकी मॉडर्न हिस्ट्री की एक बड़ी महत्वपूर्ण घटना भी हुई थी, ठीक है। उसी साल इसको कनेक्ट कर लेना, ऐसे ही 1919 का जो अधिनियम है उससे इसको कनेक्ट कर लेना। उसी साल इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन भी एस्टेब्लिश हुआ। इसका उद्देश्य क्या था, उद्देश्य क्या है, मिशन क्या है? टू प्रमोट, बढ़ावा देना, एंड सेफगार्ड, सेफगार्ड सुरक्षा करना, द साइंस ऑफ एस्ट्रोनॉमी, आपके खगोलीय ज्ञान का जो विज्ञान है उसको प्रमोट करना, है ना, और उसको सेफगार्ड करना, in all its aspect through international cooperation, अंतरराष्ट्रीय सहयोग के जरिए अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र को बढ़ावा देना और उस उधर काम करना। It serves as the international recognised authority, अंतरराष्ट्रीय एक मान्यता प्राप्त एक प्राधिकरण है, for assigning designation to celestial body, है ना, कि अंतरिक्षीय पिंड को हमें क्या ओहदा देना है, उसको हम क्षुद्र ग्रह बोले, उसको बौना ग्रह बोले, किसको उपग्रह बोले, किसको ग्रह बोले, उसके लिए ये रिकॉग्नाइज्ड अथॉरिटी है। ओके, तो ये इसका काम है ये। तो साल 2006 के अंदर वापस चलते हैं अब, साल 2006, साल 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, जिसकी स्थापना 1919 में हुई थी, अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में उसको बढ़ावा देना, उसके सेफगार्ड के लिए काम करता है। अंतरिक्ष बॉडी के बारे में जो भी डेजिग्नेशन देनी होती है यही करता है। अब इनकी मीटिंग बैठ गई, मीटिंग बैठती है, बोलते हैं भैया एक बार प्लूटो पे विचार करना पड़ेगा, है ना। बोले क्या है प्लूटो का मामला? कह रहे यार इसको ग्रह का स्टेटस देने में कुछ प्रॉब्लम नजर आ रही है। तो बोले ग्रह का स्टेटस क्यों नहीं देना? ओके, और आप किस आधार पे तय करोगे कि कोई ग्रह है और कोई उपग्रह? ओह, ड्वार्फ प्लेनेट है, बोना ग्रह है। तो इन्होंने बोला कि तीन शर्तें हैं और जो भी आकाशीय पिंड इन तीन शर्तों को पूरा करेगा उसको हम प्लेनेट का स्टेटस दे देंगे। तो बोले भाई वे शर्तें कौन सी है बताओ। पहली शर्त, पहली शर्त कि उसे सूरज के चारों तरफ चक्कर काटना पड़ेगा। तो ठीक है, प्लूटो तो काटता है, ये सन है, सन के चारों तरफ प्लूटो चक्कर काटता है, कोई दिक्कत नहीं, काटने दो। तो पहली शर्त पूरी। कहते हैं दूसरी शर्त यह है कि लगभग गोलाकार आकार प्राप्त होने के लिए उसको उतना उतना बड़ा होना पड़ेगा कि एक वो आपका एक गोलाकार आकार प्राप्त कर सके, उतना बड़ा होना चाहिए। कह रहे ये भी काम है इसके साथ, इसमें भी इसको कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी जो शर्त है कि इसे अपनी कक्षा को साफ करना होता है, मतलब जो इसका ऑर्बिट है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, किसी और के साथ इसका कहना इंटरफियर नहीं होना चाहिए इसके ऑर्बिट में। तो अपनी कक्षा को साफ करना होता है, यानी कि यह वह अंतरिक्ष वस्तु होनी चाहिए जो अपनी कक्षा के भीतर अधिकतम गुरुत्वाकर्षण खिंचाव भी डालती हो। तो इसका क्लियर कक्षा हो, प्रॉपर ये ग्रेविटेशनल पुल डालती हो, लगभग गोलाकार आकार मेंटेन कर ले, इतना बड़ा होना चाहिए और सूरज की परिक्रमा करनी चाहिए। कहते हैं ये पहली दो शर्तों को तो पूरा करता है, ये तीसरी शर्त को पूरा नहीं करता प्लूटो। तो क्या कर रहा है, हमने फिर प्लूटो को हटा दिया। हटाने का कारण क्या है? पहला, पहली बात तो ये नेपच्यून के गुरुत्वाकर्षण से प्रभावित होता है और इसका इसका हमने बोला जो ऑर्बिट क्लियर होना चाहिए। एक क्यूपर बेल्ट में बहुत सारी जो आइस मतलब फ्रीजिंग पॉइंट मतलब फ्रीजिंग स्टेट में बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट है, उनके साथ अपना जो कक्षा को शेयर करता है। मतलब क्यूपर बेल्ट है ना बेटा, ये वाली, ये वाली क्यूपर बेल्ट है। इस, ये प्लूटो इस क्यूपर बेल्ट में भी बहुत सारे और ऐसे ऑब्जेक्ट है जिनके साथ ये अपने ऑर्बिट को शेयर करता है। जबकि ग्रह होने के लिए जरूरी होता है इसका ऑर्बिट क्लियर होना चाहिए, ये इंटरफियर करता है, शेयरिंग वाला ऑर्बिट है इसका। तो यही कारण हुआ कि पहला नेपच्यून के गुरुत्वाकर्षण से प्रभावित है, दूसरा क्यूपर बेल्ट में वस्तुओं के साथ अपनी कक्षा को शेयर करता है। तो परिणाम स्वरूप प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया और इसे बोना ग्रह कहा गया, क्योंकि बोना ग्रह कहने के लिए केवल दो शर्तों को पूरा करना होता है। कौन सी? ये दो शर्त के लिए बोना ग्रह, तीनों शर्त पूरी कर दी तो प्रॉपर प्लेनेट। ये कहानी हुई है प्लूटो के साथ।
कहां से लाते हो इतना दिमाग, है ना? सर जी प्लूटो का अफेयर चल रहा है, इतना कैसे सोच लेते हो, है? कैसे सोच लेते हो, इतने नवाचारी कहां से? ठीक है, बताओ बेटा। किताब के बारे में बहुत सारे बच्चे पूछते हैं। वैसे तो किसी भी ज्योग्राफी को लेके कोई भी कॉम्पिटिटिव बुक तो खरीदने की जरूरत नहीं है, कोई भी कॉम्पिटिटिव बुक मुझे नहीं लगता उसकी अनिवार्यता है, नहीं। तो अगर किताब भी ही पढ़नी है तो आप सिर्फ पढ़े तो सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ लेना, बस। जो जो टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं उन टॉपिक पे बस एनसीईआरटी पे जो आपको अगर होता है ना बच्चे को यार कोई किताब तो पढ़ ले, एक पन्ना तो पलट ले, तो अगर कुछ पलटना है तो सिर्फ एनसीईआरटी के पन्ने पलट लेना, बुक की कोई जरूरत नहीं है, नो कॉम्पिटिटिव बुक। ठीक है, चलो इससे आगे की कहानी देखते हैं। इससे आगे की कहानी अब आती है क्यूपर बेल्ट। ये क्यूपर बेल्ट क्या है? क्यूपर बेल्ट की कहानी सुनो, एक सेकंड रुको। क्यूपर बेल्ट की कहानी क्या है? ये क्यूपर बेल्ट, क्यूपर बेल्ट बेटा देखो, आपका ये जो एक प्लेनेट है नेपच्यून, ये वरुण है, this is Varun, Neptune. Neptune से परे, याद रखना, नेपच्यून से इधर ये कुछ ऐसे फ्रीजिंग पॉइंट, यानी कि फ्रीजिंग स्टेट, पॉइंट नहीं कहूंगा, फ्रीजिंग स्टेट में है, कुछ बर्फीले या आइसी बॉडीज है। तो क्यूपर बेल्ट बेसिकली नेपच्यून की कक्षा से परे ठीक बाहर बर्फीले पिंडों का एक वलय है, एक रिंग है। रिंग समझ गए ना बेटा, जैसे एस्टेरॉइड बेल्ट थी, ये इसमें बहुत सारे आपके एस्टेरॉइड बेल्ट में आकाशीय पिंड थे। सेम इसने बोला एक ऐसी नेपच्यून से परे भी आपका एक क्या बर्फीले पिंडों का क्या है, एक समूह है, एक बेल्ट है। तो Kuiper belt is a ring of icy bodies just outside the Neptune's orbit. और प्लूटो क्या कर रहा है, इन्हीं के ऑब्जेक्ट्स के बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स है क्यूपर बेल्ट के, उनके जो ऑर्बिट को शेयर करता है। तो Pluto is the most famous Kuiper belt object. अगर ये स्टेटमेंट आ जाता है तो ये यस करना है बेटा। अगर UPSC कहता है, अगर UPSC कहता है कि Pluto कि एक क्यूपर बेल्ट का, क्यूपर बेल्ट का, क्यूपर बेल्ट का ऑब्जेक्ट है? तो यस बोल देना, यस। नासा भी इसको क्यूपर बेल्ट का ऑब्जेक्ट मानती है। यस, ड्वार्फ प्लेनेट तो है ही है और ये क्यूपर बेल्ट का एक ऑब्जेक्ट है। आई कहानी समझ में आपको क्यूपर बेल्ट? तो ये देख सकते हैं, ये एस्टेरॉइड बेल्ट थी, ये हमारी क्यूपर बेल्ट है। क्यूपर बेल्ट को थोड़ा और बड़े में देख लीजिए, ये देखो, ये देखो, ये देखो बेटा, ये ये, ये क्या कर रहा है, ये ये क्या गड़बड़ कर रहा है, ये देखो प्लूटो, ये जा रहा है ना इधर, इनके ऑब्जेक्ट्स के साथ अपने साथ अपनी उसको शेयर करता है ये। और ये नेपच्यून से परे है, नेपच्यून से परे है, आइसी बॉडीज है ये आपकी, बर्फीले पिंड है Kuiper belt. This is all Kuiper belt, ये सब क्यूपर बेल्ट है, this is all Kuiper belt. नजर आई? बच्चे कह रहे हैं पीडीएफ विद एनोटेशन देना, ठीक है, एनोटेशन मिल जाएगा। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। तो जो हमारा cosmology है बेटा, है ना, cosmology का हमने सारा बेसिक्स कर लिया। अब cosmology के बाद हमारा शुरू होगा जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी जिसमें हम शुरुआत करेंगे पृथ्वी की उत्पत्ति से। पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति देखेंगे कैसे हुई, फिर हम देखेंगे चंद्रमा की उत्पत्ति कैसे हुई, चंद्रमा की और उसी में देख लेंगे। बेसिकली कल का जो टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, चंद्रमा की उत्पत्ति, पांच मिनट का। तो अगर उसको टाइटल में cosmology दे देता तो फिर गड़बड़ हो जाती, इसलिए हम जियोमॉर्फोलॉजी के अंदर ही पृथ्वी की बात करेंगे अभी, है ना। अब हम अपने अर्थ सिस्टम पे आ गए। ओके, मतलब ये आधा लेक्चर ये वाला होता, आधा वाला ये वाला होता, इसलिए मैंने जियोमॉर्फोलॉजी नम, नंबर वन के नाम से चला दिया है, उतना एडजस्ट कर लेना, वरना आधे घंटे की क्लास करके उसको बंद करना होता, तो मैं नहीं चाहता कि एटलीस्ट एक सवा घंटे की क्लास जरूर हो। तो कल से हमारा जियोमॉर्फोलॉजी शुरू होने वाला है, तो जियोमॉर्फोलॉजी शुरू होगा और इस हफ्ते सैटरडे संडे के दिन हमारी इंटरनल सिक्योरिटी की जो लास्ट क्लास होगी, याद रखना बेटा, सैटरडे और संडे।
ये 26 और 27, ये 26 नवंबर है, ये 27 नवंबर हमारा इंटरनल सिक्योरिटी का कोर्स समाप्त हो जाएगा। तो जिन बच्चों को भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है या ये कोर्स देखना है तो आपको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। रेफरल कोड नवीन वन से सब्सक्रिप्शन ले लेना, लगभग चवालीस हजार रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है अठारह मंथ के सब्सक्रिप्शन पे, और आज तक का अनअकैडमी का सबसे बड़ा डिस्काउंट ऑफर है वो। तो एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का भी मेरा प्लस कोर्स आ रहा है, अगेन मेरे रेफरल कोड नवीन वन से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। नवीन वन रेफरल कोड से ही आप ज्योग्राफी ऑप्शनल अगर आपको रखना है तो कर सकते हैं। और वो बच्चे मैं उनको मैसेज करना चाहता हूं, वो बच्चे जिनके पास कॉम्बो सब्सक्रिप्शन है, याद रखना बेटा, जिनके पास कॉम्बो सब्सक्रिप्शन है, ओके। जीएस पेपर थर्ड में UPSC mains GS paper third, GS paper third में दो टॉपिक है बेटा आपके, एक है एग्रीकल्चर और एक है इंफ्रास्ट्रक्चर। और अगर आपके कहीं से भी इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर कहीं से भी ये आपके टॉपिक क्लियर नहीं हुए तो मेरे ऑप्शनल की क्लासेस में से जाके देख लेना बेटा। ऑप्शनल पेपर टू में जो ज्योग्राफी पेपर टू के अंदर जो एग्रीकल्चर ज्योग्राफी है और जो हमारी एक, एक इंफ्रा और ट्रांसपोर्ट वाली और इंडस्ट्री वाली यूनिट है, उसके अंदर इंफ्रा करके मैंने टॉपिक कराए हैं, लगभग आठ दस लेक्चर है। तो कॉम्बो सब्सक्रिप्शन वाले बच्चों को बोल रहा हूं, इन टॉपिक को तैयार कर लेना, अल्टीमेट है, जबरदस्त है, आपको इस तरह के लेक्चर्स नहीं मिलने वाले, यकीन मानना। थर्ड पेपर में एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है तो उधर से जाके कर लेना मेरे इस कोर्स से, ये आपको मैंने सलाह दे दी है। उसके साथ ही साथ, साथ ही साथ क्या देखते हैं हम, ये मेरे प्लस कोर्सेज है अनअकैडमी पर, मेरे प्लस कोर्स है geography optional, ethics, environment and ecology और इंटरनल सिक्योरिटी, ये सारे कोर्सेज आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल पे जाके। फ्री क्लासेस में आंसर राइटिंग, इंग्लिश कंपलसरी, ये आप देख सकते हैं। बस सब्सक्रिप्शन अगर आपको लेना है और आप चाहते हैं आपकी इस जर्नी का सारथी मैं बनूं, तो आपको एक रेफरल कोड यूज करना होगा नवीन वन। बेटा डिस्काउंट तो मिलेगा ही, लेकिन आपको इतना समझ में आ गया होगा इस एग्जाम में रणनीति, तरीके, स्ट्रेटेजी, कब क्या करना है, कैसे करना है, उसका पता होना जरूरी है। अगर आप चाहते हो कि वो वाला रोल आपकी इस तैयारी में मैं प्ले करूं तो आपको नवीन वन रेफरल कोड इस्तेमाल करना होगा सब्सक्रिप्शन के दौरान। स्पेशल क्लासेस में डिजास्टर मैनेजमेंट, एसे राइटिंग, नैतिकता की अदालत, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐप पे जाइए, देखिए इनको फ्री ऑफ कॉस्ट। उसके साथ ही द लास्ट माइल प्रोग्राम है, ये इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम, वो बच्चे जिन्होंने 2022 वाला मेंस लिखा है तो वो इससे जुड़ सकते हैं।
तो जल्द ही रिजल्ट आने वाला है। Pre def and def analysis होगा, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कराएंगे, करंट अफेयर स्टेट वाइज पूरा परफॉर्मेंस इवेल्युएशन करेंगे, मॉक इंटरव्यूज होंगे, पैनलिस्ट में ब्यूरोक्रेट्स, टॉप एडुकेटर्स और प्रोफेसर्स होंगे, तो इसका बेनिफिट ले सकते हैं। कॉम्पीट में पार्टिसिपेट करके आप लैपटॉप और एक्साइटिंग गिफ्ट्स जीत सकते हैं 2 लाख रुपए तक के। तो आज का session यही समाप्त करते हैं। कल दोपहर 2 बजे हम मिलेंगे जियोमॉर्फोलॉजी नई यूनिट की शुरुआत करेंगे। अपना ख्याल रखना, बाय बाय। नोट्स बनाते रहना और बेसिक्स को बार-बार रिवीजन करके स्ट्रॉन्ग करते रहना। Take care, bye.